Hello everyone, welcome again to learn with one. तो देखिए, हम लोगों ने सेवन्थ क्लास जो है वो अच्छे से रीडिंग कर ली थी, फिर हमने उसके क्वेश्चन आंसर स्टार्ट कर दिए हैं। चैप्टर वन हमारा चल रहा है, जिसमें हमने तीस क्वेश्चन जो है वो लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे। तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो को बार बार देखिए जिससे कि ये सभी चीजें आपको याद हो सके। याद करने का केवल यही तरीका होता है, कोई भी शॉर्ट ट्रिक नहीं होती है, बार बार इनको पढ़ना पड़ता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन थर्टी वन। तो हमने लास्ट वीडियो में यहाँ तक कर लिया था कि राष्ट्रीय उद्यान जो है राजस्थान में तीन हैं, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। तो तीनों राष्ट्रीय उद्यान के नाम आप याद रखेंगे। तो क्वेश्चन थर्टी वन है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में कौन से वन जीव पाए जाते हैं? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में कौन से वन्य जीव पाए जाते हैं? तो यहाँ पर बाघ, भालू, सांभर, नीलगाय, मगरमच्छ, तो ये सभी जो हैं जानवर पाए जाते हैं। तो यह राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भारतीय बाघ के लिए प्रसिद्ध है, ये आप याद रखिएगा। और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? सवाई माधोपुर जिले में है। मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह कोटा और चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ठीक है, कोटा और चित्तौड़गढ़ जिले में फैला हुआ है मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। अभयारण्य शब्द से क्या अभिप्राय है? अभयारण्य शब्द से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ पर इसका अर्थ है भय मुक्त वन, ऐसा वन जहाँ पर जो वन्य जीव हैं वह सुरक्षित घूम सकें, तो उसे कहते हैं अभयारण्य। ठीक है, अभय धन अरण्य। तो यहाँ पर थोड़ा सा शब्द सही नहीं लिखा है, अभयारण्य में भा जो है वो पूरा आएगा। तो ये ऐसे वन होते हैं जिनका, जिनमें सरकार का उद्देश्य ही होता है कि जो जंगली जानवर हैं उनको सुरक्षित किया जा सके, तो सरकार द्वारा वन क्षेत्र को यहाँ संरक्षित किया जाता है। राष्ट्रीय मरु उद्यान और वन्य जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मरु उद्यान और वन्य जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो यह जैसलमेर और बाड़मेर जिले में स्थित है। और यहाँ पर इन उद्यानों में आपको गोडावण, भेड़िया, शियार, लोमड़ी, चिंकारा और नीलगाय ऐसे वन्य जीव जो हैं वो मिलेंगे, जिसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है गोडावण पक्षी के बारे में कि गोडावण जो राज्य पक्षी है, गोडावण क्या है? राज्य पक्षी है। तो यह किस मरु उद्यान में मिलेगा? तो यह जैसलमेर और बाड़मेर में जो राष्ट्रीय मरु उद्यान है वहां पर है।
राष्ट्रीय मरु उद्यान में कौन से जीव पाए जाते हैं? तो मैंने अभी आपको बताया कि घोड़ावन तो यहाँ है, इसके अलावा भेड़िया, शियार, लोमड़ी, चिंकारा, नीलगाय तो ये सभी पाए जाते हैं। कैला देवी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? कैला देवी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? यह सवाई माधोपुर और करौली में स्थित है। ठीक है, सवाई माधोपुर और करौली में स्थित है कैला देवी वन्य जीव अभ्यारण्य। कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह राजसमंद, पाली और उदयपुर जिले में स्थित है। तो इतने एरिया में फैला हुआ है कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। तो यहाँ पर आपको बाघ, भालू, चिंकारा, नीलगाय जो है वो मिलेंगे कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य में। नेक्स्ट देखिए, फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा, फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य उदयपुर जिले में स्थित है। सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में पूछा गया है। तो ये अलवर जिले में स्थित है और यहाँ पर बाघ, सांभर, चीतल ऐसे जो वन्य जीव हैं यहाँ पर मिलेंगे। टॉडगढ़ रावली वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? टॉडगढ़ रावली वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो जब मैंने आपको चैप्टर पढ़ाया था तो आपको बताया था कि कर्नल जेम्स टॉड जो हैं उनके नाम से ही ये वन्य जीव अभ्यारण्य का नाम रखा गया। तो यह राजसमंद, अजमेर और पाली जिले यहाँ पर स्थित है और यहाँ आपको तेंदुआ मिलेगा, भालू मिलेगा, नील गाय मिलेगी, बाज मिलेगा, शियार मिलेगा, रीछ मिलेगा। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट जो होंगे वो मैंने आपको बताए थे कि जो राष्ट्रीय मरु उद्यान जो है जहाँ पर घोड़ावन राज्य पक्षी जो है जो कि जैसलमेर बाड़मेर में, तो यहाँ पर मिलेगा, तो ये आपको याद रखना है। दूसरा मैंने इंपॉर्टेंट ये बताया था कि सरिस्का में भी आपको बाघ मिलेंगे। सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? यह प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर में स्थित है। और इम्पोर्टेंट है कि यहाँ उड़न गैलरी जो वन्य जीव पाई जाती है, तो ये जो है बहुत महत्वपूर्ण है। सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य उड़न गैलरी के लिए फेमस माना जाता है। माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये तो आराम से आप लोग याद रख पाएंगे कि ये सिरोही में स्थित है। और यहाँ आपको जंगली मुर्गा मिलेगा, रीछ मिलेंगे, चिंकारा मिलेगा, चीतल मिलेगा। माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य में मुख्य रूप से किस प्रजाति के लिए प्रसिद्ध है? तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है? जंगली मुर्गे के लिए सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य। और ये अभ्यारण्य कहाँ है? ये सिरोही जिले में स्थित है।
रामगढ़ विषधारी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो कुछ जो अभ्यारण्य के नाम में है, नाम जो है वो आपको देखते ही पता लग जाएँगे कि यहाँ पर जो है कौन सा वन्य जीव मिलेगा। तो रामगढ़ विषधारी वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है बूंदी में और ये विषधारी सांप के लिए जाना जाता है। यहाँ पर ये सर्वाधिक मिलते हैं। इसके अलावा बाघ भी मिलता है, रीछ भी मिलता है, लेकिन विषधारी सांप के लिए ये जाना जाता है। जमुआ रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? जमुआ रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह जयपुर जिले में स्थित है। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह कोटा में, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर में स्थित है। ठीक है, जहां जहां तक चंबल नदी जो है वो जा रही है तो वहां तक राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है। ठीक है, चंबल नदी के सहारे पर। तो यहाँ आपको घड़ियाल मिलेगा, भेड़िया मिलेगा, लोमड़ी मिलेगी और सबसे ज्यादा ये जाना जाता है वन्यजीव अभ्यारण्य घड़ियाल के लिए। जवाहर सागर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? जवाहर सागर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? यह कोटा, बूंदी और चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ठीक है, कोटा कोटा, बूंदी और चित्तौड़गढ़ में स्थित है। बंद बारेठा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बंद बारेठा बंद बरेठा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह है भरतपुर में। कहाँ पर है? भरतपुर में। भैंसरोडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? भैंसरोडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है चित्तौड़गढ़ में। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर बस्सी वन्य जीव अभ्यारण्य भी है। कहाँ? चित्तौड़गढ़ में। सवाई मानसिंह वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? सवाई मानसिंह वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है सवाई माधोपुर में। याद रखिएगा कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर में। वन विहार वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? वन विहार वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह धौलपुर में स्थित है। कहाँ? धौलपुर में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, जयसमंद वन जीव अभ्यारण्य और सज्जनगढ़ वन जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह कहाँ स्थित है? उदयपुर जिले में स्थित है। देखिए यहाँ से प्रश्न जो है वो हर बार एग्जाम में पूछा जाता है और यही पूछा जाता है कि ये वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है और किसके लिए जाना जाता है। तो जो फेमस हैं, जैसे कि हमने बात की राष्ट्रीय मरु उद्यान की, जो गोडावन राज्य पक्षी के लिए, और कैला देवी अभ्यारण्य जो कि जहाँ भेड़ या चीतल, खरगोश इसके लिए फेमस है, ठीक है। और हमने देखा कि सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य जो उड़न गैलरी के लिए और सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि बाघ के लिए जाना जाता है। तो ऐसे जो हैं ये आपको याद ही रखने हैं। और इसके अलावा ये वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ हैं तो उस जिलों के नाम जो है वो याद रखेंगे आप। किसी भी कंपटीशन की तैयारी करो, चाहे आप आरएएस तक की करो, तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपको हर बार एग्जाम में देखने को मिलेगा। नाहरगढ़ वन जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? नाहरगढ़ वन जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह जयपुर जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? जयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, शेरगढ़ वन जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? शेरगढ़ वन जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है बारां जिले में। याद रखिएगा, बारां जिले में है शेरगढ़ वन जीव अभ्यारण्य। राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? तो वह है चिंकारा। ठीक है, आपको याद रखना है राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? चिंकारा। लेकिन यदि पूछ लिया जाए कि राजस्थान का वह राज्य पशु जो कि पालतू यानी कि जिसे पाला जाता है, तो वो है क्या है? ऊंट है। ठीक है, दोनों ही याद रखिएगा कि वन्य जीव की श्रेणी में चिंकारा को पूछा जाएगा और पालतू पशु यदि पूछा जाएगा तो आप बताएंगे ऊंट। ताल छापर वन जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ताल छापर वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है चूरू जिले में। कहाँ पर स्थित है? चूरू जिले में स्थित है। राजस्थान के कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य बाघ संरक्षण परियोजना में शामिल हैं? राजस्थान के कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य बाघ संरक्षण परियोजना में शामिल हैं? तो यह रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा हिल्स, ये तीनों बाघ संरक्षण परियोजना में शामिल हैं। कौन कौन से? रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा हिल्स। वहीं हमने तीन राष्ट्रीय उद्यान देखे थे राजस्थान में, तो वहां पर हमने देखा था केवलादेव, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए राष्ट्रीय उद्यान जब आएगा तब आप केवलादेव, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स, ठीक है। और जब आएगा बाघ संरक्षण परियोजना, जहां पर बाघों को संरक्षित किया जाता है, तो वहां पर आपको केवलादेव राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय उद्यान आपने याद किया था उसको हटा के आप याद रख लेंगे सरिस्का, जो कि बाघ संरक्षण परियोजना में शामिल है। ठीक है, दो तीन बार बोलेंगे कि केवलादेव, रणथंभौर, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है, रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा हिल्स ये बाघ संरक्षण परियोजना है, तो आपको याद हो जाएगा।
राजस्थान में स्थित वेटलैंड नम भूमि स्थल कौन से हैं? राजस्थान में वेटलैंड या नम भूमि स्थल कौन से हैं? तो ये हैं केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और सांभर झील, ठीक है, जो कि नम भूमि है, केवलादेव और सांभर झील। नेक्स्ट देखिए, और यहाँ पर जो है वो प्रवासी पक्षी जो हैं वो यहाँ पर आते हैं वेटलैंड स्थल पर। राष्ट्रीय वन नीति कब घोषित की गई थी? राष्ट्रीय वन नीति कब घोषित की गई थी? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में घोषित की गई थी राष्ट्रीय वन नीति। तो इसके अकॉर्डिंग बताया गया था कि जो कुल भूभाग का लगभग 33% भाग जो है वो वन क्षेत्र का होना ही चाहिए, ठीक है। तो राष्ट्रीय वन नीति जब उन्नीस सौ बावन जो है घोषित की गई थी तो उसके अनुसार कुल भूभाग का लगभग 33% जो भाग है वह वन क्षेत्र होना चाहिए। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कुल भूभाग का कितना प्रतिशत वन क्षेत्र होना चाहिए? तो मैंने आपको बताया कि यह 33% जो है वह होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है 61, राजस्थान राज्य की वन नीति कब घोषित की गई? तो यह घोषित की गई 2010 में, ठीक है। और यहाँ पर संपूर्ण जो भूभाग है राजस्थान में तो उसका 20% भाग पर जो है वन क्षेत्र होना चाहिए, ऐसा लक्ष्य रखा गया। हालांकि हुआ नहीं है, अभी राजस्थान में वन क्षेत्र जो है वो केवल लगभग 10% है, लेकिन उद्देश्य ये है कि 20% तक इसको होना चाहिए, ठीक है। और वहीं राष्ट्रीय वन नीति जब उन्नीस सौ बावन के अनुसार हमने देखा कि वहां 33% वन क्षेत्र होना चाहिए, ऐसा लक्ष्य रखा गया था। तो इस तरीके से ये चैप्टर जो है वो आपका कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.